26 वर्ष का एक युवा देश के अंदर राम नाम की चर्चा कर रहा है। लाखों लोग पंडाल के अंदर बैठकर जो है जय श्री राम का उद्घोष कर रहे हैं। और जहाँ एक तरफ इस देश के अंदर Pathaan फ्लॉप हो रहा है और 26 वर्षीय जो है एक संत सुपर हिट हो रहा है। मतलब इसको अगर शुद्ध देशी भाषा में कहें तो इसे बोलते हैं गैल भैंस पानी में। और आज पूरा देश अगर चर्चा कर रहा है तो वो बागेश्वर सरकार धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी की चर्चा कर रहा है। आज हमारी Shahrukh Khan से या किसी भी Bollywood के एक्टर से हमारी कोई व्यक्तिगत घृणा नहीं है। हमारी घृणा सिर्फ इतनी है कि आप अपना धर्म मानेंगे, आप पक्के मुसलमान रहेंगे, आप पक्के ईसाई रहेंगे, परंतु आप हिंदुत्व के खिलाफ, सनातन हिंदू धर्म के खिलाफ बेजा प्रचार करेंगे, झूठा प्रचार करेंगे। हिंदू को तो आपने जो है ब्राह्मण, बनिया, क्षत्रिय, शूद्र में बांट दिया, पर आज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री क्या कह रहे हैं? आज कह रहे हैं कि तुम सबसे पहले सनातनी हिंदू हो। आज वो समाज के अंदर, हिंदू समाज के अंदर प्रिसाइजली जात पात के जो, जो ये गैप है, जो ये इतनी बड़ी खाई है, उसको मिटाने का काम कर रहे हैं। मुझे मेरा धर्म यदि मर्यादा पुरुषोत्तम राम बनना सिखाता है तो धर्म के लिए मुझे परशुराम बनना सिखाता है। आज आवश्यकता है धर्मो रक्षति रक्षता। यदि आप धर्म की रक्षा नहीं करेंगे तो कौन सा धर्म आपकी रक्षा करेगा? समाज के अंदर संस्कृति कहां रह जाएगी? आज जो है एक 25 किलो के चावल के बोरे के ऊपर जो है धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है। सरकारें, समाज निरीह बन के बैठ रहा है और आज एक अगर संत वहां पर बैठकर जो है लोगों को जागरण कर रहा है तो उन एजेंडाधारियों के पेट में दर्द हो रहा है और ये पेट दर्द अच्छा है।
नमस्कार, मैं उर्वशी गौड़ आप सभी के साथ और आप सभी का बहुत हार्दिक स्वागत है O News हिंदी में। और आज हम जिस बात पर चर्चा करने के लिए यहाँ पर आए हैं, आज एक ही बात की चर्चा जो पूरे देश में हो रही है, आज उसी पर हम लोग बातचीत करेंगे। आज बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं राजनीतिक विश्लेषक वेद प्रकाश शर्मा जी, जो कि अपने व्यूज रखेंगे, अपने ओपिनियंस बताएंगे बागेश्वर धाम सरकार के बारे में, महंत धीरेन्द्र शास्त्री जी के बारे में, जो आज पूरे देश और शायद विदेश में भी चर्चा सिर्फ इन्हीं के बारे में हो रही है, इन्हीं के नाम के बारे में हो रही है और कह रहे हैं कि ये चमत्कार है या अंधविश्वास है। आ, वेद प्रकाश शर्मा जी, आपसे सबसे पहले जानना चाहूंगी, आपको क्या लगता है कि ये सच में चमत्कार है या अंधविश्वास है?
देखिए, मैं उससे भी एक कदम आगे की बात करूंगा कि आज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी महाराज चाहे वो चमत्कार कर रहे हैं, चाहे वो कुछ भी कर रहे हैं, पर वो सबसे बड़ा एक काम कर रहे हैं, देश के अंदर एक आध्यात्मिक जागरण फैला रहे हैं। इस देश के अंदर जातियों में बटे हुए लोगों को एक ही पंडाल के अंदर बिठाकर राम नाम जपने पर जो है वो मजबूर कर दे रहे हैं। आज देश के अंदर एक ऐसा अभूतपूर्व मैं जागरण देखता हूं कि आज धर्म विमुख हो चुका इस देश का सनातन हिंदू समाज का जो युवा आज जिसकी जिंदगी सिर्फ इंस्टाग्राम की रील में फैलाती अश्लीलता और जो है स्नैपचैट तक रह गई है, आज वहां 26 वर्ष का एक युवा देश के अंदर राम नाम की चर्चा कर रहा है। लाखों लोग पंडाल के अंदर बैठकर जो है जय श्री राम का उद्घोष कर रहे हैं। और जहां एक तरफ इस देश के अंदर Pathaan फ्लॉप हो रहा है और 26 वर्षीय जो है एक संत सुपर हिट हो रहा है। आप देखिए बेचारे एक 50 साल के युवा को इन लोगों ने क्या क्या नहीं किया। 50 साल के युवा को देश में हजार जो है 3000 किलोमीटर से ऊपर पैदल चलवा दिया, उसको तपस्वी दिखाने के लिए टी शर्ट में जाड़े में पैदल चलवा दिया। और आज पिछले 4 दिनों से पूरे देश की मीडिया से जो है भारत जोड़ो यात्रा का कोई नाम नहीं ले रहा है। मतलब इसको अगर शुद्ध देशी भाषा में कहें तो इसे बोलते हैं गैल भैंस पानी में। और आज पूरा देश अगर चर्चा कर रहा है तो वो बागेश्वर सरकार धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी की चर्चा कर रहा है।
तो आपको कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि इसका राजनीतिकरण भी हो गया है, क्योंकि आपने अभी राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा के बारे में आपने बातचीत करी, तो आप कहीं लग रहा है कि ये राजनीति भी हो सकती है कि धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी के बारे में अब इतनी बातें हो रही हैं कि भारत जोड़ो यात्रा एक साइड अलग थलग हो गई है, तो इसीलिए विरोधियों को ज्यादा परेशानी हो रही है?
देखिए, अब आज आज इसके पूरे के पूरे मोडस ऑपरेंडी को समझने की जरूरत है। धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी का कार्यक्रम अन्य गुरुओं की तरह विभिन्न चैनलों पर आता था, सब कुछ शांति से चल रहा था। अचानक नागपुर में किसी एक तथाकथित महानुभाव ने उड़ता तीर उन्होंने लेना शुरू किया। उसके बाद उन्होंने उनको एक तथाकथित जो है चुनौती पेश करी और चुनौती पेश करी, अब भगवान जाने उन्होंने कैसी चुनौती पेश करी और क्या करी। और वो जिस संगठन को चलाते हैं उसका नाम है अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति। मैं आज आपके चैनल के माध्यम से उन महानुभाव और उनके साथ सहानुभूति रखने वाले उन तमाम लोगों से प्रश्न करता हूं। बहुत साल पहले कांग्रेस के झारखंड के एक बहुत बड़े सांसद हुआ करते थे, उनके एक साढ़ू इस देश के अंदर लाल चटनी, हरी चटनी, गोल गप्पे, दारू, भगवान जाने क्या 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 दसवंत के नाम पर उन्होंने देश में इतना अकूत करोड़ों का व्यापार खड़ा किया। अच्छा, उनसे इन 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 वामपंथियों को समस्या क्यों नहीं थी? आज आपको और हमको इसकी जो है एक तार्किक विश्लेषण करने की आवश्यकता है।
जी, यही यही मेरा क्वेश्चन था बाद में।
विश्लेषण यह करने की आवश्यकता है कि निर्मल दरबार चलाने वाले निर्मल बाबा सनातनियों को एकत्रित नहीं करते थे, सनातनियों को जो है आ, आ, जो है किसी की घर वापसी नहीं कराते थे। तो अभी इस देश के अंदर एक घर जो है ईसाई मिशनरीज का बहुत बड़ा जो है जो है कार्यक्रम चलता है कि तमाम जो है एक व्यक्ति को जो है ईसाई बनाने में लाखों रुपया खर्चा किया जाता है।
अब क्रिसमस वाले दिन धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ने जो उनके सॉफ्ट टारगेट होते हैं आदिवासी, उन लोगों के गढ़ में जाकर जो है उन्होंने कई सौ लोगों की उन्होंने घर वापसी करा दी। तो क्या हुआ, जो मान लीजिए उदाहरण के तौर पर अगर एक व्यक्ति को जो है क्रिश्चियन बनाने में दो लाख रुपए खर्च होता है और उन्होंने जो है अगर साढ़े तीन सौ, चार सौ लोगों का अगर उन्होंने घर वापसी करा दी तो वहाँ तो कई करोड़ों का नुकसान हो गया उन मिशनरी वालों को। तो ये अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति चलाने वाले सो कॉल्ड महामानव, ये आज उस वो पंजाब के अंदर जो एक तरफा धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, जो वहाँ पे हालेलुया करके एड्स से लेकर जो है तमाम बीमारियाँ जो एक झटके में ठीक करते हैं, उनके विरोध में कभी नहीं बोले। आज जो देश के तमाम राज्यों के दीवारों पे हकीम उस्मानी, हकीम लुकमानी, हम, हम बंगाली बाबा तांत्रिक फलाना जो गृह कले सब कुछ ठीक कर देते हैं, उनके बारे में कभी कोई नहीं बोला। जो ये तमाम चादर और फादर के बारे में कभी कोई नहीं बोला। पर आज समस्या ये है, छत्तीसगढ़ और कांग्रेस जैसे कांग्रेस शासित राज्यों में भी चुनाव होने वाला है और वहाँ पर बाबा की लोकप्रियता इतनी जबरदस्त है कि बाबा ये बोल रहे हैं कि जो हिंदुत्व का विरोध करेगा, जो सनातनी का विरोध करेगा, चाहे वो एक्टर हो, चाहे वो राजनीतिज्ञ हो, चाहे वो कंपनी हो, चाहे वो चैनल हो, उसका विरोध कीजिए। और आज ये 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 बहुत बड़ा नेक्सस है। आज देखिए, आज हमारी Shahrukh Khan से या किसी भी Bollywood के एक्टर से हमारी कोई व्यक्तिगत घृणा नहीं है। हमारी घृणा सिर्फ इतनी है कि आप हमारी धार्मिक आस्था से घृणा करते हैं और आप अपने अपने फिल्मों फिल्मों के माध्यम से, अपने टेली सीरियल के माध्यम से, आपके जितने भी प्लेटफॉर्म हैं उसके माध्यम से आप हमें स्टीरियोटाइप करते हैं, आप हमें हमारे ऊपर अपना जजमेंट थोपते हैं। By the end of the day आप अपना धर्म मानेंगे, आप पक्के मुसलमान रहेंगे, आप पक्के ईसाई रहेंगे, परंतु आप हिंदुत्व के खिलाफ, सनातन हिंदू धर्म के खिलाफ बेजा प्रचार करेंगे, झूठा प्रचार करेंगे। और आज आज देखिए, आज सबसे बड़ी समस्या क्या है, जो हमारे आज का युवा है वो इतना ज्यादा सेल्फ ऑब्सेस्ड हो गया है कि उसको फॉलोअर बढ़ाने, रील में व्यू कितने आने या स्नैपचैट के अलावा उसको कोई चीज नहीं समझ आती।
बट आपको लगता है कि यूथ अब साथ में आएगा इनके?
बिल्कुल, देखिए, जब जब जब
क्योंकि अभी तक तो वही देख रहे हैं कि जिस एक जो एज ग्रुप जो जाता है ऐसे बाबाओं के पास, गुरुओं के पास, वही दिख रहा है अभी इनके पास। हालाँकि इनकी एज ज़रूर कम है, लेकिन इनके पास आने वाले लोग वही है। तो क्या लगता है आप बार बार युवाओं की बात कर रहे हैं तो युवा युवा साथ में आएगा?
देखिए, समाज के अंदर एक ऐसा कालखंड आता है जिसको हम चाहे सामाजिक दृष्टि से हो, चाहे राजनीतिक दृष्टि से हो, चाहे सांस्कृतिक दृष्टि से हो, वो एक स्वर्णिम काल आता है। द्वंद्वात्मक तो होता है, परंतु उस पूरी एक्सरसाइज के बाद उसमें से कुछ अमृत निकलता है। जैसे आ, हम चर्चा करते हैं अपने धर्म में आ, कि जो है आ, जो तमाम हम अपने ऐतिहासिक, अपने पौराणिक अगर तथ्यों को अध्ययन करते हैं तो वहाँ पता लगता है कि जब देवों दैत्यों और देवों के बीच में एक संग्राम हुआ और उसके बाद जो है उसमें से विष भी निकला, उसमें से अमृत भी निकला, कैसे विष को जो है महादेव ने अपने कंठ में धारण किया। तो आज जो मैं समाज के अंदर जो जो ये इस प्रकार का एक वैचारिक द्वंद्व देख रहा हूं, क्योंकि कुछ समय पहले हमारा समाज जो है एक सुषुप्त अवस्था में चला गया था कि देश के अंदर कुछ भी हो रहा है। आप सोचिए कांग्रेस का वो काल जिसमें टीवी के अंदर जो है बैठकर बाबा जो है लाल हरी चटनी पे कृपा कर रहा है और उसके बाद कोई मतलब मिली भगत, आप सोचिए वो व्यक्ति एक दिन में एक करोड़ रुपया कमाता था, मतलब वहां पर बड़े-बड़े हॉल बुक किए जा रहे हैं। देखिए सरकार की फाइल में सब कुछ सही है क्योंकि आप हॉल बुक कर रहे हैं, आप सरकार को एंटरटेनमेंट टैक्स दे रहे हैं, तब कोई अंधश्रद्धा गंधश्रद्धा कोई सरकार कोई, कोई कुछ हरकत में नहीं आती थी। क्यों? क्योंकि सबका सेटअप चल रहा था।
अब छोटी-छोटी मूवीज़ में भी अगर Bollywood के बारे में अगर बात करें, मूवीज़ में भी अगर कुछ गलत दिखा दिया तो उसका बॉयकॉट तुरंत हो जाता है। हालांकि पीके मूवी तब जब आई थी जब उसका बॉयकॉट कभी नहीं हुआ, लेकिन उसके बाद में अब ज़्यादा लोगों को जो है ना आक्रोश वो आ रहा है। तो क्या ये जो एक लहर चल रही है, इस लहर का ये माने कि इस वजह से ये बाबा या ये धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ज़्यादा फेमस हो रहे हैं या इसका फर्क पड़ रहा है?
मैं आपको कुछ जो मैं आपको कह रहा था ना कि पूरी पूरी की पूरी एक मोडस ऑपरेंडी है। ये ज, जिस व्यक्ति ने पूरा विवाद खड़ा किया, अभी थोड़े दिन पहले ये मानव जो है राहुल गांधी जी के साथ भारत जोड़ो यात्रा में कदम ताल करते हुए दिखे थे। तो अब आप उन डॉट्स को जोड़िए कि एक तरफ आ, अच्छा उनका खुद का एक चैनल है, आप उसके यूट्यूब में जाइए और उनके पूरे के पूरे उनका जो पैटर्न है जिस तरीके से, तो कहीं ना कहीं लगता है कि वो सनातन और जो एस्टैब्लिशमेंट है, जो अब की सरकार है, उसके विरोधी हैं। देखिए होना बहुत अच्छी बात है, पर आप अगर एक तरफा टारगेट करेंगे और जो लोग आज आज बड़े इजीली, हिंदू धर्म बड़ा सॉफ्ट टारगेट हो गया है और इस देश के अंदर ऐसा हिंदू फोबिया मचाया जा रहा है कि आज की डेट में कोई भी सस्ती लोकप्रियता के लिए उठता है, कहीं से विदाउट रेफरेंस कुछ भी उठाता है और उसके बाद चपर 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 बोलने लग जाता है और उसके बाद इस देश का मीडिया उसको रातों रात हीरो बना देता है। उदाहरण के तौर पर अभी थोड़े दिन पहले जो है कि बिहार के एक मंत्री जी ने जो है रा, रामचरितमानस की एक चौपाई उठाई और उसके ऊपर उन्होंने बवाल करा दिया। अब बवाल तो करा दिया, अभी जो है आ, उत्तर प्रदेश के भी एक पूर्व मंत्री जी ने लपकते ही उस मुद्दे को उठा लिया और शुरू कर दिया। अब सबसे बड़ा विरोधाभास ये है इस देश के, हमारे समाज के अंदर की समस्या क्या है कि पहली बात, हम सबसे टॉलरेंट सोसाइटी हैं, सहिष्णु सोसाइटी है। देखिए आपने दो तीन साल चार साल पहले असहिष्णु करके नाम नहीं सुना था, बट आज की डेट में this is one of the very popular term. तो क्या हो गया है कि हिंदू समाज की कमजोरी क्या है कि पहली बात तो हम लोग या जो चैनल के चैनल में बैठे हुए भी जो हिंदू समाज के लोग हैं, वो लोग, उन्होंने ना कभी धर्म का स्वाध्याय किया, ना किस रेफरेंस में कहा गया है वो कहा। अच्छा फिर क्या करेंगे टीवी चैनल वाले, प्रिसाइजली चार फ्रिंज उधर से उठाएंगे, एक व्यक्ति को उधर से उठाएंगे, आपस में लड़वाएंगे, टीआरपी के नाम पे बवाल होगा, by the end of the this entire conversation कुछ नहीं होगा और उसके बाद जनता के बीच में एक अलग किस्म का जो है कंफ्यूजन क्रिएट होगा। अब अब जिम्मेवारी आती है कि हमारे हमारे समाज के अंदर एक धार्मिक रक्षा की व्यवस्था है कि चारों दिशाओं में चार जो है हमारे क्या नाम है, शंकराचार्यों की व्यवस्था है। और मैं इस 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 रेफरेंस में ये भी पाता हूँ कि हमारे तमाम जो धर्म गुरु आज जो लाखों की भीड़ लेकर जो है राम कथा और तमाम भागवत करते हैं, वो लोग भी जो है चुप हो जाते हैं, वो लोग भी जो है ढंग से विरोध प्रदर्शन या विरोध नहीं जता पाते। पर अब पिछले कुछ वर्षों में जब समाज के अंदर जो ऐसा जागरण आया है तो अब जो है बहुत सारे लोगों ने इसको प्रोएक्टिवली बोलना शुरू किया है और इस वजह से आज समाज में जागरण है। तो मैं अभी आपको पीछे रेफरेंस दे रहा था कि ये जो इलेक्शन जो छत्तीसगढ़ और राजस्थान में होने वाले हैं, तो कांग्रेस वालों ने सोचा कि भैया इसको कुछ आगे बढ़ाया जाए तो इससे कुछ होगा। अब उल्टा हो गया, हुआ ये कि देश के अंदर जो है एक अभूतपूर्व जागरण ये हुआ। आज कोई ये इस बात पे चर्चा नहीं कर रहा है, समाज के अंदर चैनल वाले बहुत कैंडिडली उसको जो है अंधविश्वास और चमत्कार कहने की कोशिश कर रहे हैं। पर अगर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री 26 वर्ष के एक युवा अगर देश के लोगों के अंदर एक धार्मिक जागरण कर रहे हैं,
तो आप ये कह रहे हो कि वो च, कोई चमत्कार या अंधविश्वास कुछ नहीं कर रहे, वो बैठकर जो उसमें पेपर में लिखते हैं और जो, तो वो क्या है, उसको आप चमत्कार एक एक नाम तो देना पड़ेगा, या तो चमत्कार दे दें या उसे अंधविश्वास का नाम दे दें।
देखिए अगर आप उसको वैज्ञानिक दृष्टिकोण से डिकोड करने लगेंगे तो आप उसको कुछ भी नाम दे सकती हैं। परंतु यदि मैं अपनी धार्मिक मान्यताओं के आधार पर जाऊं, यदि मैं रामचरितमानस का रेफरेंस उठाऊं, मैं या श्रीमद् भागवत के समय से या सतयुग त्रेता द्वापर से अगर मैं उस चीज को उठा के बात करूं, तो ये ये हमारे समाज में हमारी मान्यताओं के अंदर चली आ रही एक परिपाटी है। आपने अगर, अगर इस प्रकार से मैं चमत्कार नहीं कहूंगा, उस हिसाब से देखिए अब ये एक बहुत बड़े धार्मिक डिस्कशन का विषय हो जाएगा।
आप चमत्कार शब्द कहने से बच रहे हैं, बस इतना, क्योंकि देखिए रामायण में, महाभारत में, रामायण में जो अपने यान थे और गायब हो जाना, तो ये सब तो हम,
रामायण के अंदर हम पुष्पक विमान की चर्चा करते हैं, पुष्पक विमान की चर्चा करते हैं, आप कहेंगे जी हवाई जहाज का आविष्कार तो राइट ब्रदर्स ने किया। उसके बाद हम महाभारत काल में जाते हैं तो वहां पे कर्ण का जो सूर्यपुत्र कर्ण कहा जाता है कि भाई कुंती ने बिना विवाह के उनके पुत्र हो गया, तो अब आप उसको चमत्कार कहेंगी या क्या कहेंगी? तो ये हमारी एक धार्मिक मान्यता है जो चली आ रही है, परंतु अगर हम उसको आज विज्ञान के चश्मे से देखने की कोशिश करेंगे तो आप किसी भी चीज को जो है नहीं मान पाएंगे ना। आज तो आज आज सो कॉल्ड जो एक एथिस्ट समाज देश के अंदर या पूरे विश्व में जन्म ले रहा है, वो वो तो किसी चीज को मानता ही नहीं। अगर अगर हम अध्यात्म की दृष्टि से देखें या अपनी धार्मिक मान्यताओं के दृष्टि से देखें तो ये चीज सनातन काल से चली आ रही है और इसमें मैं कोई बहुत बड़ी या ये ये बहुत कोई कंट्रोवर्शियल चीज नहीं देखता। आप सोचिए, अब आज मान लीजिए जो सनातन के अंदर है वो क्वेश्चनेबल है, परंतु जो अन्य धर्मों में हो रहा है, मैं आज जो जो विवाद पैदा हो रहा है, मैं उस पे उस पे उन प्रश्न उठाते हुए लोगों को एक एक सवाल ये करना चाहूंगा कि यदि कोई आपके प्रश्न के घेरे में है तो निश्चित रूप से आप सबको प्रश्न कीजिए, पर आज कोई एक सनातन धर्म का जागरण कर रहा है और अब आपको लग रहा है कि ये चीज जो है अति लोकप्रियता ले रहा है और ये कहीं ना कहीं जो है हमारे एजेंडों को रोक सकता है, तो आप उसको टारगेट करेंगे।
बट क्या आपको लगता है कि जो विरोधी हैं कहीं ना कहीं उनके आ, ये हो सकता है कि एक एक तो गुट मान लिया कि ये वामपंथियों का, या यूं कह लीजिए कि आ, अगर राजनीतिक उस चश्मे से अगर देखें तो ऑपोजिशन का, दूसरा अगर देखा जाए तो शायद कहीं ना कहीं हिंदू भी इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने शायद आसाराम बापू हैं, राम रहीम है, ऐसे इन लोगों को, ऐसे संतों को देखा है जिनको बहुत माना, लेकिन उसके बाद आज वो जेल में हैं। तो आपको क्या लगता है इस चीज़ को, इस चीज़ को आप कैसे देख, देखते हैं, इस इस चश, इस चीज़ को?
देखिए, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती और एक परिवार में भी जो है अगर दस लोगों का परिवार होता है तो उसमें सभी लोग एक ही एक्यूमन के और एक ही विचारधारा के नहीं होते। और निश्चित रूप से अगर समाज के अंदर पॉजिटिविटी है तो नेगेटिविटी भी रहेगी। ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं और ये आपका और मेरा विवेक है इस चीज़ को, को, को जज करना कि मेरे लिए क्या सही है, मेरे लिए क्या गलत है। आप आप आपके अंदर दस अच्छाइयाँ हो सकती हैं, दो बुराइयाँ हो सकती हैं। मैं आपसे क्या ग्रहण करना चाहता हूँ ये निश्चित रूप से मेरे ऊपर निर्भर करता है कि यदि मैं आपकी उन अच्छाइयों को ग्रहण करूं तो निश्चित रूप से मैं उन अच्छाइयों को ग्रहण करके आगे बढ़ूंगा। अगर मैं आपके अंदर बुराइयां ही देखता हूं तो मैं जो है अब सिर्फ वो बुराइयां ही देखूंगा। तो ये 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 तो हमारे हमारे धार्मिक शास्त्रों में लिखा हुआ है, हमारे रामचरितमानस से लेकर तमाम चीज़ों में लिखा है कि हम सद सद्भाव उठाते हैं या हम किसी का जो है दुर्भाव उठाते हैं।
मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव सब में होता है। तो आप ये मानते हैं कि अगर आसाराम ने कुछ अच्छी बातें सिखाई हैं बापू ने, तो आप उनकी अच्छी बातें लीजिए, आप उस गलत चीज़ पर ना ना जाइए।
देखिए, मैं किसी व्यक्ति विशेष के ऊपर चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि ये जो है ये कई युगों से युगों से चला आ रहा है, युगों से चला आ रहा है।
नहीं, मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ।
देखिए, अगर आज आज मेरे पीछे दस बीस हज़ार पचास हज़ार लाख लोग हैं, इसका मतलब ये है कि मेरे अंदर कुछ ना कुछ खासियत रही होगी, परंतु यदि मैं उसकी शुचिता बरकरार रखूंगा तो वो निश्चित रूप से वो लोकप्रियता, वो लोगों का जुड़ना, वो निश्चित रूप से जो है कई समय तक चलेगा। परंतु मैं अगर उस उस प्रभाव में कि मैं बहुत बड़ा आदमी हो गया हूं और उसके बाद मैं अपने उस ट्रैक को, अपने उस शुचिता को अगर छोड़ दूं, तो निश्चित रूप से ये एक ये एक प्रकृति का एक ऐसा सुंदर नियम है कि आप अर्श पे भी जा सकते हैं, आप फर्श पे भी जा सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आप यदि अपनी अपनी जो मान्यताएं हैं उस शुचिता को बरकरार रखते हैं तो आपका प्रभाव उसी हिसाब से।
अच्छा, लोग इस बात पे कटाक्ष भी कर रहे हैं कि बाकी बाबा सनातन धर्म के जेल के अंदर गए हैं, तो ये धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी भी जल्द ही जेल में जा सकते हैं, क्या आपको लगता है इस पे?
देखिए, अब मैं तो कोई भविष्यवक्ता या ज्योतिषी तो हूँ नहीं, पर आज की तारीख में मुझे लगता है कि देश के अंदर तमाम मैं धर्मगुरुओं को देखता हूँ और धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री एक बहुत बेहतर काम कर रहे हैं और जो सोया हुआ सनातन हिंदू समाज है उसको कहीं ना कहीं वो एकत्रित करने का काम कर रहे हैं, उसको झकझोर देने का काम कर रहे हैं। आज इस देश के अंदर आप आज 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 मीडिया का वो सेक्शन मदर टेरेसा की बात क्यों नहीं करता, आज उन तमाम मिशनरीज की बात क्यों नहीं करता? मदर टेरेसा को तो हम लोगों ने जो है यहाँ पे भारत रत्न दे दिया, बाहर लोगों ने नोबेल प्राइज दे दिया, वो वो कौन सी चमत्कारी शक्तियां थी उनके पास? और आज जो है धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री, धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ये तो नहीं कह रहे कि आओ भैया लाख रुपए ले लो, दो लाख रुपए ले लो, हिंदुत्व में आ जाओ। वो हिंदू धर्म की, सनातन हिंदू धर्म की अच्छाइयां बता रहे हैं। आज वो भगवान राम की बात कर रहे हैं, हनुमान जी की बात कर रहे हैं। सनातन हिंदू धर्म में जो लोग बहक गए थे, जो लोग प्रलोभन में आकर अपने धर्म को छोड़ के गए थे, उनको वापस लाया जा रहा है। आप एक बात बताइए, जब आप और हम पैदा होते हैं तो हम कौन से धर्म में होते हैं? हम हमारा जो व्यक्ति का धर्म है वो इंसानियत का धर्म है, मानवता का धर्म है। और हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई किसी भी चीज़ होने से पहले हम क्या हैं? हम सनातनी मानव हैं। हम पैदा होने के बाद तो हम कोई ऐसा क्रियाक्रम नहीं करते, किसी के कहीं से कुछ काट दिया या इधर कुछ लगा दिया, कान में कुछ लगा दिया, ऐसा वैसा तो कुछ नहीं करते ना। तो ये सनातन हिंदू धर्म की सुंदरता है। और हम क्या बात करते हैं? हम बात करते हैं सर्वधर्म समभाव की बात करते हैं, हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं। हम कहते हैं कि सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय, सद्रे सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् भाग भवेत्। हम तो नहीं कहते आप राम को नहीं मानते तो राक्षस हो, कृष्ण को नहीं मानते तो निशाचर हो, हम ऐसा तो नहीं बोलते। हम सबको एक परिवार मानते हैं। और एक दूसरी तरफ एक ऐसा समाज है जो दिन में पांच बार जो है लाउड स्पीकर पर वो बोलता है कि भैया अगर आप हमारे आराध्य को नहीं मानते तो आप जो है क्या है, काफिर हैं। आप दूसरी तरफ एक और समाज को पाते हैं कि जो जो है आपको कहता है कि भैया ये ठीक कर देंगे, वो ठीक कर देंगे, तुम्हें गरीबी दे देंगे, तुम्हारे राम ने क्या दिया, तुम्हारे कृष्ण। देखिए, धर्म धारण करने का विषय है और वो धारण आप विचारों से अपने जीवन में महान बनते हैं। मुझे लगता है कि कोई भी, कोई भी धर्म जो अगर आपको किसी के प्रलोभन में अगर आपको वो अपनी तरफ लेके जाता है तो वो आपका एक नितांत निजी मत है और उस पे, उस पे जो है उसके जिम्मेवार आप स्वयं होंगे। पर आज समाज के अंदर जो धर्म के अग्रज हैं, जो धर्म के प्रवर्तक हैं, अगर वो देश के अंदर, वो समाज के अंदर लोगों को अपनी जड़ों पर लौटने के लिए अगर प्रेरित कर रहे हैं तो उससे महान काम कुछ नहीं हो सकता। और ऐसे लोगों को मेरा हर अच्छे काम करने वाले जो है समाज के अंदर कोई भी सन्यासी हो, कोई भी कार्यकर्ता हो या कोई भी ऐसा आंदोलनकारी हो, उसका हम, हमारा उसके प्रति हमारा सद्भाव रहेगा, उसके प्रति समर्थन रहेगा। और धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने 26 वर्ष की उम्र में एक ऐसा काम कर दिया है जो जो है कई सालों से जो नहीं हो पा रहा था, क्योंकि हम लोग इतने ज़्यादा टॉलरेंट थे कि हमें क्या सिखा दिया, एक गाल में कोई थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर दीजिए। बताइए, कोई मुझे आके एक थप्पड़ मारेगा, मैं क्यों दूसरा गाल आगे करूंगा? ये कौन सी अहिंसा है कि कोई मेरे ऊपर वार करे और मैं कहूंगा भाई मेरे दूसरे गाल पे भी मार ले? क्या ये संभव है? क्या ये पॉसिबल है? ये न्याय संगत है, तर्क संगत है? बिल्कुल नहीं है। तो
यानी कि आप गांधी जी के विचारों से भी सहमत हैं?
मैं, मैं एक पर्टिकुलर विचार की बात कर रहा हूं, मैं किसी का विरोध नहीं कर रहा हूं, पर मैं समय, काल और परिस्थिति, हो सकता है गांधी जी के उस वक्त में वो फिजिबल हो, पर मैंने जितना अध्ययन किया वो तब भी फिजिबल नहीं था। और अगर आज कोई मुझे कहे कि वेद जी आपको कोई एक गाल पे थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल आगे कर दीजिए, मैं बिल्कुल मना करूंगा। मैं कहूंगा कि कोई यदि मुझे थप्पड़ मारने की चेष्टा करेगा तो मैं उसको ऐसा प्रतिकार करूंगा कि वो दस बार सोचेगा कि मैं इसके ऊपर आक्रमण करूं या ना करूं, क्योंकि मुझे मेरा धर्म यदि मर्यादा पुरुषोत्तम राम बनना सिखाता है तो धर्म के लिए मुझे परशुराम बनना सिखाता है। और ये आज के समय की आवश्यकता है कि हम अपनी युवा पीढ़ी को जो है जागृत करें, उनको संगठित करें, उन्हें शिक्षित करें, उनको धर्म के प्रति स्वाध्याय करने के लिए प्रेरित करें और आज समाज के अंदर एक सद्भावना, क्योंकि हमारा धर्म का जो आधार है वो सद्भावना है। हमें किसी से सीखने की आवश्यकता नहीं। आप तमाम जो है वेदों को उठा लीजिए, उपनिषदों को उठा लीजिए, आज कोई भी मुंह उठा के जो है मनुस्मृति के बारे में जो है ऊटपटांग बोलने लग जाता है। पर मैं आज उन लोगों से पूछना चाहूंगा, क्या आप लोगों ने मनुस्मृति का अध्ययन किया है? और जो लोग टीवी चैनलों पर जो है आकर प्रवक्ता बनकर बैठ जाते हैं, उन्होंने स्वयं मनुस्मृति का जो है अध्ययन नहीं किया, उन्होंने वेदों का अध्ययन नहीं किया, तो वो कैसे बचाएंगे? तो जब तक आप स्वयं उन चीजों का अध्ययन नहीं करेंगे तो आप कैसे बचाएंगे? आज आवश्यकता है धर्मो रक्षति रक्षता। यदि आप धर्म की रक्षा नहीं करेंगे तो कौन सा धर्म आपकी रक्षा करेगा? समाज के अंदर संस्कृति कहां रह जाएगी? आज जो है एक 25 किलो के चावल के बोरे के ऊपर जो है धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है, सरकारें, समाज निरीह बन के बैठ रहा है, और आज एक अगर संत वहां पर बैठकर जो है लोगों को जागरण कर रहा है तो उन एजेंडाधारियों के पेट में दर्द हो रहा है, और ये पेट दर्द अच्छा है।
बिल्कुल। अब एक आखिरी प्रश्न आपसे लूंगी, चूंकि आप राजनीतिक विश्लेषक हैं और हम हमने राजनीति पे भी थोड़ी बहुत चर्चा करी इस इंटरव्यू में। आ, क्या आपको लगता है आने वाले चुनाव में, क्योंकि बिगुल भी बज चुका है, आगाज़ हो चुका है, लगातार रोड शोज किए जा रहे हैं, चाहे कांग्रेस हो, भारतीय जनता पार्टी हो या कोई भी, और कई राज्यों में भी चुनाव हैं, देश में तो हैं ही, राज्यों में भी हैं, क्या इस टॉपिक का, इस मुद्दे का फ़ायदा आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी को मिल सकता है? क्योंकि अब ऐस देखा गया, देखिए नितिन गडकरी जी वहाँ पहुँचे हैं, यानी कि ये कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का सपोर्ट है, फडणवीस भी वहाँ पे पहुँचे हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा होगा? क्योंकि अब बार-बार छत्तीसगढ़ और राजस्थान का के बारे में आप बोल रहे थे।
देखिए, नागपुर का कार्यक्रम था, नितिन गडकरी जी वहाँ से चुनकर आते हैं, वहाँ के जनप्रतिनिधि हैं, उनका जाना स्वाभाविक है।
उस पर फायदा नुकसान नहीं होगा, नफा नुकसान कुछ भी नहीं होगा।
नहीं नहीं, उस पंडाल में नफा, देखिए, जो जो धर्म की बात करेगा उसको फायदा होगा। आज इस देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी डंके की चोट पे जो है हिंदू धर्म की बात करती है। किसी किसी पार्टी को किसने रोका है? आज अखिलेश यादव की पार्टी का नेता रामचरितमानस के ऊपर बकवास कर रहा है, अखिलेश यादव ने अभी तक उसका विरोध नहीं किया है। आज लालू प्रसाद यादव की पार्टी का नेता मंत्री रामचरितमानस का मजाक उड़ा रहा है, उसके बारे में जो है दुर्भाव फैला रहा है, जो है उसका मुख्यमंत्री बोलने से बच रहा है, उसकी पार्टी के शीर्ष ने, क्यों? मुसलमानों का वोट कहीं ना चला जाए, इसीलिए कोई, क्योंकि हिंदू तो भीड़ है, हिंदू को तो आपने जो है ब्राह्मण, बनिया, क्षत्रिय, शूद्र में बांट दिया। आपको पता है कि ये तो जो है ब्राह्मण इन्फ्लुएंस वाली सीट पे आप क्षत्रिय को उठा दो, क्षत्रिय सीट वाले पे ब्राह्मण को उठा दो, ये आपस में लड़के मरेंगे। पर आज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री क्या कह रहे हैं? आज कह रहे हैं कि तुम सबसे पहले सनातनी हिंदू हो। आज वो समाज के अंदर, हिंदू समाज के अंदर प्रिसाइजली जात पात के जो जो ये गैप है, जो ये इतनी बड़ी खाई है, उसको मिटाने का काम कर रहे हैं। और आज यदि भाजपा जो है इस देश के अंदर 500 साल से लंबित मुद्दे को लेकर आकर इतने अब इतने प्रेम पूर्वक अगर उसका समाधान करती है तो उसको उसका राजनीतिक फायदा मिलना चाहिए। यदि आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार काशी के अंदर इतना बड़ा वैभवशाली जो है काशी कॉरिडोर बनाती है तो उसको उसका फायदा मिलना चाहिए। आज महाकाल के अंदर, उज्जैन के अंदर इतना बड़ा जो है सर्किट बनाती है, उसका फायदा मिलना चाहिए, क्योंकि आज जो धर्म की बात करेगा, नहीं तो आप सोचिए इस देश में 2014 से पहले एक परोक्ष रूप से इस्लामिक सरकार चलती थी। तमाम नेता अरबी गमछा और जालीदार टोपी पहनकर इस देश के अंदर जो है रोजे की इफ्तार की दावतें दिया करते थे। आप बताइए, असली मुसलमान से ज्यादा मुसलमान ये लगने की होड़ होती थी। आज इस देश का प्रधानमंत्री जो है नवरात्रों में 9 दिन का जो है उपवास रखते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और देश के प्रधानमंत्री जो है कन्याओं का पूजन कराते हैं। कांग्रेस के नेताओं को किसने कन्या पूजन करने से रोका था? जो जो लोग हिंदुओं का मजाक उड़ाते थे, जो लोग बोलते थे कि लोग मंदिरों में लड़कियाँ छेड़ने जाते हैं, आज वो उल्टा जनेऊ पहन के जो है हिंदू होने की स्वांग कर रहे हैं देश के अंदर। तो देश की जनता को पता है कि हिंदुत्व और सनातन के असली ध्वजावाहक कौन है, उसको उसको आगे बढ़ाने के लिए, उसको संरक्षित और संवर्धित करने के लिए कौन काम कर रहा है, और कालनेमी के रूप में छद्म हिंदू का रूप धारण करके कौन आज जो है मंदिरों के चक्कर लगा रहे हैं। तो देश की जनता के अंदर जो एक नव जागरण हुआ है, और जो जनता है वही जनार्दन है और वो सबका हिसाब करेगी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया वेद प्रकाश शर्मा जी हमसे बातचीत करने के लिए। तो आप लोगों ने सुना और आप लोगों ने जाना कि वेद प्रकाश शर्मा जी जो कि राजनीतिक विश्लेषक हैं, उनके क्या व्यूज़ थे, क्या ओपिनियंस थे इस मुद्दे पर। और बागेश्वर धाम धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी, उन्होंने हालांकि ये बात तो नहीं कही कि ये सच में चमत्कार है या अंधविश्वास है, लेकिन एक बात ज़रूर उन्होंने ये कही कि हाँ, महाभारत और रामायण में ऐसी चर्चाएं होती थीं और ऐसी बातें वहाँ पर लिखी हुई हैं। आप देखते रहिए O News हिंदी। नमस्कार, thank you.